सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस चैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासिया, कैसा रहेगा आपका दिन, शुरुवात करते हैं आज के सुव विचार सी विचार कीजिए जब हमारा जन्म हमारी मर्जी से नहीं होता और मरण भी हमारी मर्जी से नहीं होता तो इस जन्म मरण के बीज में होने वाले सारी विवस्था हमारी मर्जी से कैसे हो सकती है खुसे पैसे पर नहीं परिस्थीतियों पर निर्भर करती है एक बच्चा गुबारा खरीद कर खुश था तो दूसरा उसे बेच कर और तीसरा उसे फोड कर लोग बुराई करें और आप दुखी हो जाएं लोग तारिफ करें और आप खुश हो जाएं समझो आपके सुख दुख का स्विच लोगों के हाथ में है पोसिस करें ये स्विच आपके हाथ में हूँ आज का पंचांग 26 मई 2021 दिन बुद्धुवार बैसाक मास के शुक्लपक्ष के पुर्णी मति थी सम चार बचकर 43 मिलट तक रहेगी इसके उपरान प्रतिपदा तिथी प्रारम हो जाएगी अनुराधा नामक नक्षत्र रात्री एक बचकर 15 मिलट तक रहेगी इसके उपरान जुएष्ठा नामक नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्था दिन का सबसे असुप समय दोपहर 12 बचकर 24 मिलट से 2 बचकर 3 मिलट तक रहेगा आज का कोई अभिजीत महुरत नहीं है आज चन्रमा व्रिश्चिक रासी पर संचार करेगी और आश्शूरिया व्रिशब रासी पर रहेंगी धनुराशी 26 मई 2021 देन बुद्धुहार आपके वर्तमान जिन्दगी में काफे उतार चड़ाव आ रही है लेकिन आपको उनसे जल्द ही छुटकारा मिलने वाला है अपना नचरिया हमेशा की तरह सकरात्मक बनाये रखी इस सिती जल्द ही वहतर होगी लोग आप से सहायता मांगेंगे और आप उनकी सहायता में वेस्ता होकर अपनी चिन्ताइं भूल जाएंगी कोई भी नेने प्राक्टिकल तरीके से लें इससे आप हर मुश्किल मुकाम पर इससे आप हर मुश्किल मुकाम को महनदवारा हासिल करने में सक्षम रहेंगे बच्चों के साथ बैठकर उनकी समश्याओं का समधान करने से उनका आत्म बलबढ़ेगा तथा खुशी मिलेगी नए लोगों के साथ मेल मिलाप होने के कारण कुछ नई बातों के बारे में भी जनकारी आपको प्राप्त होगी जिसकी वज़े से आप सोच विचार करके जीवन में क्या बदलाव लाना है इस बात का भी ध्यान देंगे नए लोगों के साथ जुड़े रहना आपके लिए फायदेमन साबित हो शकता है जीवन में नई उर्जा लाने के लिए प्रयतने करी काम सम्मंदित तनाव अधिक हावी होने के कारण आप अपनी छमता के नुशार काम नहीं कर पा रही है इसलिए काम से थोड़ा ब्रेक लिए और खूद को विश्वास दिला करी काम की शुरुवात करी पार्टनर्स द्वारा मिर रहा मार्गा दर्शन आपके लिए उप्युकता रहेगा शरीर में किसी प्रकार का हार्मोनल इन बैलेंस होने के कारण सेह सम्मंधित बदलाव नजर आएगा शौधानिया पुरानी शकरात्मक बातों को उठाने से वरता मान भी अस्त वैस्त हो शकता है इसे लिए सूजबूस से कामले और पॉजिटिव गतिवीदियों में वेस्ता रखें आनलेंग शौपिंग करते समय बचट का ध्यार रखना भी जरूरी है बात करते हैं लव लाइफ की आपको किसी मज़ा के आदमी के साथ बहुत मज़े करने का मौका आज मिलेगा त्वहाब के दिल के बहुत करीब है और आपको और आपको कोई ऐसी ही हम सफ़ट शाहिए दुशों के उन बातों पर ध्यान देने की जवरत नहीं है जिन में वे आदाश पार्टनर के बारे में बताती है वेवारिक और शंदेशिल बने अगर आपको वास्तविक्ता गोश रास नहीं आ रही हो तो आप इसे सुधारने के लिए कुछ कर ही सकते हैं बात करते हैं करियर की जिन पर इस थीतियों पर आप लंबे समय से लगनके साथ कारे कर रहे थी इस मोड पर आप उन्हें सारवजनी कर शकते हैं और इस तरह से आप अपने शैली में मंच पर आगे की ओर सांसे रुख कर शकते हैं आपके काम की विस्तिश्टता आपको सम्मान दिलाएगी जब या सब के सामने आएगी हाला कि गोपनीता बना कर रखना समय की मांग है विवस्ता में सेहत और परिश्टम की इस्तिती बनी भी रहेगी विवशय में मेहनत और परिश्टम की इस्तिती भी बनी रहेगी परन्तु आप अपने हिम्मत और शाहस द्वारा अपने मनोबल को गिरने नहीं दिंगे परवारिक प्रविशाय में आपकी उचित कारे प्रणाली की वज़े से अनुकूलता भी बननी रहेगी बात करते हैं सेहत की वो शक्ता है कि आशप अपनी नियमित एक्ससाइश करने के मूड में ना हूँ लेकिन इसके अलावा कोई विकल्प भी नहीं है थोड़ी ज़्यादा हरबल चाय बना कर पियें इससे आपको शकरात्मक उर्शा मिलती रहेगी एक बार फिर से अपनी एकागरता और फोकट एक बार फिर से अपनी एकागरता और फोकस को अपने व्यक्ति गत देख भाल के लिए प्रयोग करने की कोशिश करें आश का उपाए आश अब सफिद गाय को हरी घास खेलाएं शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सोंच के साथ आगे बढ़ती रही आपका देश शुब हूँ